आजकल ChatGPT की बहुत चर्चा है। मैं जानना चाहता हूँ कि क्या ChatGPT मेरी Scratch में गेम्स बनाने में मदद कर सकता है। अगर आप नहीं जानते ChatGPT क्या है तो चलिए गूगल से पूछते हैं। What is ChatGPT in simple words? Google का पहला लिंक है विकीपीडिया का, जो बता रहा है कि ChatGPT एक चैटबॉट है जो एआई और मशीन लर्निंग मॉडल्स पर आधारित है। गूगल और ChatGPT को कंपेयर करने के लिए यही सवाल ChatGPT से पूछ कर देखते हैं। मेरी समझ में तो ये आया कि ChatGPT एक आर्टिफिशियली इंटेलिजेंट कंप्यूटर प्रोग्राम है जो कि आपसे एक फेलो ह्यूमन की तरह नेचुरल तरीके से बातचीत कर सकता है। आपको गूगल का आंसर पसंद आया या ChatGPT का? आउट ऑफ क्यूरियोसिटी मैंने ChatGPT से फिर पूछा कि क्या यही बात वो मुझे हिंदी में समझा सकता है? उसका रिस्पॉन्स, वाह, हिंदी में आंसर, नाइस। मगर मेरी असली जिज्ञासा है कि क्या ChatGPT मुझे Scratch में गेम्स बनाने में मदद कर सकता है या नहीं। पता करते हैं। ChatGPT कंप्यूटर में इस्तेमाल करने के लिए आप ओपन एआई वेबसाइट से ट्राई ChatGPT लिंक पर क्लिक करके अपनी गूगल या माइक्रोसॉफ्ट आईडी से लॉगिन कर सकते हैं। हम ChatGPT का फ्री वर्जन यूज़ कर रहे हैं। यहाँ सर्च बॉक्स में मैं अपना सवाल टाइप कर रहा हूँ, can you give me the code for making a dodging game in Scratch? ChatGPT का ये रिस्पॉन्स है। वो कोड तो बता रहा है मगर विजुअल बेसिक में, और Scratch में हम प्रोग्रामिंग ब्लॉक्स यूज़ करते हैं। इस कोड को Scratch में इस्तेमाल करने के लिए Scratch की थोड़ी जानकारी होनी चाहिए। ट्राई करते हैं। पहली इंस्ट्रक्शन है Scratch खोलकर नया प्रोजेक्ट शुरू करने की। फिर अगर चाहो तो बैकग्राउंड ऐड कर दो। मैं बैकग्राउंड ब्लैंक ही छोड़ रहा हूँ। अगली इंस्ट्रक्शन है व्हेन ग्रीन फ्लैग क्लिक्ड। ये तो सरल है, हम ये प्रोग्रामिंग ब्लॉक बाहर ड्रैग कर देते हैं। अगली कमांड है फॉरएवर, तो फॉरएवर ब्लॉक बाहर ड्रैग कर लेते हैं। नेक्स्ट कमांड है if key up arrow pressed change Y by ten. ये प्लेयर स्प्राइट को ऊपर मूव करने की कमांड है। बाकी तीन कमांड्स प्लेयर स्प्राइट को डाउन, लेफ्ट और राइट मूव करने की हैं। मैं इन्हें ब्लॉक्स में बना देता हूँ। प्लेयर स्प्राइट एरो की से ठीक मूव कर रहा है। अगला पार्ट है ऑब्स्टेकल स्प्राइट बनाने का। प्लेयर स्प्राइट को ऑब्स्टेकल्स को डॉज करना होगा। ChatGPT ये मानकर चल रहा है कि आपको नई स्प्राइट बनानी आती है। मैं स्प्राइट लाइब्रेरी से घोस्ट की स्प्राइट ऐड कर रहा हूँ और इसका साइज़ कम कर रहा हूँ। नेक्स्ट हमें ऑब्स्टेकल स्प्राइट की कोडिंग करनी है। When green flag clicked forever move ten steps. फिर हमें इफ ब्लॉक चाहिए। टचिंग एज कमांड हमें सेंसिंग में मिलेगी। Set x to minus one eighty.
सेट वाई कमांड के लिए पिक रैंडम नंबर कमांड हमें ऑपरेटर्स में मिलेगी। ChatGPT समझा रहा है कि इन कमांड से ऑब्स्टिकल स्प्राइट 10 स्टेप्स मूव करेगी और एज छूने पर लेफ्ट साइड में आ जाएगी। अभी तक कोड ठीक काम कर रहा है। ChatGPT अब कह रहा है कि अगर प्लेयर स्प्राइट ऑब्स्टिकल स्प्राइट को छू जाए तो क्या हो। हमें ये कोलिजन डिटेक्शन कमांड्स लिखनी है। प्लेयर स्प्राइट में जाकर पहली कमांड है when green flag clicked set score to zero. यहाँ ChatGPT ये नहीं समझा रहा कि ये स्कोर कहाँ से आएगा, तो हम ChatGPT से ये पूछ सकते हैं, in Scratch what is score in the command set score to zero. और ChatGPT समझा रहा है कि स्कोर एक वेरिएबल है और इसको Scratch में कैसे इस्तेमाल करते हैं। अगर हमें ये नहीं पता कि Scratch में वेरिएबल बनाते कैसे हैं तो ये भी हम ChatGPT से पूछ सकते हैं और ChatGPT step by step समझा देगा। मुझे लगता है मुझे ट्यूटोरियल्स बनाने की अब ज़रूरत नहीं। आपको एक नया ट्यूटर मिल गया है जिससे आप 24/7 अपने कन्वीनियंस से नया सीख सकते हैं। एनीवे, गेम की कोडिंग कंप्लीट करते हैं। मैं स्कोर वेरिएबल क्रिएट करके ChatGPT की बाकी कमांड्स लिख रहा हूँ। अब टेस्ट करके देखते हैं। ऑब्स्टिकल स्प्राइट के प्लेयर स्प्राइट को एक बार टच करने में ही गेम ओवर हो जा रहा है, जबकि कोड है कि ऐसा छः बार होना चाहिए जब तक कि स्कोर लेस देन फाइव ना हो जाए। हम ChatGPT से पूछ सकते हैं कि ऐसा क्यों हो रहा है, पर अभी मैं अपने अनुभव से बता रहा हूँ, जैसे ही ऑब्स्टिकल स्प्राइट प्लेयर स्प्राइट को टच कर रहा है, स्कोर एक बार में ही लेस देन फाइव हो जा रहा है, क्योंकि कंप्यूटर इस कमांड को बहुत फास्ट एग्जीक्यूट कर रहा है। इसको ठीक करने के लिए जहां हम स्कोर को माइनस वन कर रहे हैं वहां हमें वेट की कमांड डालनी होगी। मैं 0.5 सेकेंड्स की वेट डाल रहा हूं। अब कोड ठीक काम कर रहा है। मुझे ChatGPT इंप्रेसिव लगा। आप इससे बातचीत करते हुए सीख सकते हैं। आपके सवाल का ChatGPT जो सोल्यूशन सजेस्ट करे उसमें से अगर आपको कोई चीज़ ना समझ में आए तो आप ChatGPT से और सवाल पूछ सकते हैं। आप ChatGPT use करके देखिए और कोई सवाल हो तो कमेंट्स में पूछिए।